ओम शांति। मैं उस श्रेष्ठ परमात्मा की परम प्रिय आत्मा, जिसका शरीर का नाम मृतिका, इस संस्था से 21 अक्टूबर 2018 से जुड़ी हुई हूँ। ज्ञान में मैं 2018 में आई, लेकिन इस संस्था से मैं पहले से ही जुड़ी थी अपने युगल के माध्यम से, लेकिन मेरा भरोसा उसके बाद बना, क्योंकि कहते हैं जब किसी की मृत्यु होती है तो वही चीज़ होती है जो हमें सबसे ज़्यादा आघात पहुंचाती है। और शायद मेरे पिता की मृत्यु ने मुझे इस संस्था के द्वारा ही मैं उस आघात से बाहर निकल पाई। वरना कहते हैं कि जब घर का बड़ा चला जाता है तो बहुत ज़्यादा दुख में जाते हैं, पर उस घड़ी मैं दुख में नहीं जा पाई क्योंकि मुझे इस परमात्मा का सहारा था। अगर वो सहारा या मुझे आत्मा परमात्मा का ज्ञान ना मिला होता तो शायद मैं भी और लोगों के जैसे दुख में, डिप्रेशन में या रो रो के अपनी हालत ख़राब कर लेती। पर मैं उस सिचुएशन से निकल पाई क्योंकि मुझे मेरे प्रिय परमात्मा ने अपना हाथ मुझे पकड़ा दिया था। ये महसूस होता है मुझे, अब भी महसूस होता है हर पल कि वो मेरे साथ ही हैं। चाहे कोई भी सिचुएशन आती है, चाहे काम के रिलेटेड कोई सिचुएशन आती है या घर में, हर बार उस विघ्न से निकलने का अगर कोई माध्यम है तो वो सिर्फ परमात्मा ही है। आज मैं क्यों खुश हूँ, डिप्रेशन में नहीं हूँ या किसी भी बात की कोई भी चिंता नहीं होती, उससे निकल पाते बहुत जल्दी। अगर कोई बात आती भी है, ऐसा नहीं है कि कोई सिचुएशन, कोई परीक्षा नहीं आती, बहुत सारी परीक्षाएं आती हैं। उल्टा जो परमात्मा के प्यारे बच्चे होते हैं शायद उनको ज़्यादा माया की जकड़ आती है, लेकिन तब संभालने के लिए वो परमात्मा ही है और उसका ज्ञान हमें हर सिचुएशन से निकलने का साथ देता है। और हर दिन मैं कोशिश करती हूँ कि मैं मुरली सुनूं, जो बाबा के वचन हैं उनको सारे दिन का ब्रेकफास्ट की तरह, लंच की तरह अपने साथ रहूं और वही सारे दिन एक भोजन की तरह हमारे साथ चलता है। और आप लोगों से जो हमारा आजकल के जैसे हमने देखा है कि बहुत ज़्यादा दुख, डिप्रेशन और लालसा, ये सारी चीज़ें बढ़ गई हैं जीवन में। हमें कुछ ना कुछ पाने की होड़ लगी रहती है, जितना भी हमारे पास हो हमें लगता है कम है।
उस चीज़ से निकलने के लिए, अपने आप को सेटिस्फाइड बनाने के लिए एक बार ज़रूर इस संस्था से जुड़ें। मैं यही आपसे विनती करूंगी और मेरी यही है कि हम हमारी तरफ देख के आप प्रेरणा लें कि हम कैसे खुश रहते हैं और अपने जीवन में आगे ही बढ़ते जाते हैं। शायद एक सेटिस्फेक्शन आ जाती है ज़िंदगी में और कुछ भी पाने की चाह नहीं रहती, क्योंकि जब एक परमात्मा ही मिल गया तो बाकी की जो मटीरियलिस्टिक चीज़ें हैं उनकी ज़रूरत नहीं पड़ती। यहाँ सेंटर में बहुत बड़ी दीदियाँ, छोटी दीदियाँ सब हमें इस बात की पालना, संभाल, ज्ञान सब कुछ देते हैं कि उस परमात्मा के रास्ते पे कैसे चलना है। और आप लोगों से भी मेरा अनुरोध है कि एक बार ज़रूर आप मॉडल टाउन सेंटर में या इस बड़े सेंटर में आके एक बार सुने, आत्मा परमात्मा के बारे में जाने, तो बहुत सारी चीज़ें शायद पहली बार में ही क्लियर हो जाएंगी कि हमारी ज़िंदगी में कोई कन्फ्यूजन नहीं रहेगा। मैं यही आपसे भी आशा रखती हूँ कि आप लोग ज़रूर आएंगे। शुक्रिया। ओम शांति।